priynaka Gandhi कह रही थी ना कि अमेठी में विकास है, अरे जिंदगी में 70 साल साले जाके लूटे हैं, और ये 5 साल में हमारे बनारस का जो विकास हुआ है वो 70 साल के लूटे हैं, जिंदगी में कुछ नहीं हुआ है।
5 जिला पूरब, 5 जिला पश्चिम, 5 जिला उत्तर, 5 जिला दक्षिण, इतने को तो मोदी जी ले लिए अपने अंदर। तो ये भीड़ देख के बताएं कि क्या जनता भी घोटाला है, गाय भैंस भी सब भारत के वफादार हैं।
बनारस की जनता दिखा दे रही है, जवाब नहीं दे, दिखा रही है।
हम ये सोचते हैं जो हमारे विरोधी हैं, विपक्षी टीम, वो 2024 की तैयारी करें अब। और उसके बगल, जस्ट बगल अमेठी है आपकी लोकसभा सीट, वहाँ से Rahul Gandhi हार रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
संतोष वर्मा।
साल सीएम रहे।
विकास जो कहते हैं वो priynaka Gandhi कह रही थी ना कि अमेठी में विकास है, अरे जिंदगी में 70 साल साले जाके लूटे हैं, और ये 5 साल में हमारे बनारस का जो विकास हुआ है वो 70 साल के लूटे हैं, जिंदगी में कुछ नहीं हुआ है। और भारत बनारस मेरा तो ये सामने विकास दिख रहा है,
विकास दिख रहा है। क्या नाम है आपका?
राज महाराज फ्रॉम छपरा बिहार।
आज एक बात बताइए, मोदी जी का रोड शो क्या साबित करता है, इतनी पब्लिक इकट्ठी हुई यहाँ पर?
बस एक बात यही साबित करता है कि मोदी का प्यार दिखाता है कि हम पब्लिक को कितना मोदी को चाहते हैं। और आप बताइए कि जब यहाँ मोदी का रोड शो, अखिलेश यादव का रोड शो रहता है, तो यहाँ पे अलग अलग नेताओं का नाम लगता है कि अखिलेश यादव हो गए, ये हो गए, मायावती हो गए। और मोदी की जब रैली निकलती है तो नहीं योगी दिखते हैं और नहीं वो अमित शाह दिखते हैं। एक ही चेहरा देखता है कि अब की बार मोदी सरकार, मोदी है, मोदी है।
एक ही चेहरा है, पूरे भारत में एक ही चेहरा, एक ही नाम चलने वाला।
एक ही चेहरा है, एक ही नाम है। एक चीज हम मीडिया के माध्यम से पब्लिक को बताना चाहें, congress की एक चीज हमें बुरी लगती है, उनकी बैनर। हमारे पब्लिक जो है, आर्मी जवान है, सबको यहाँ अपने देश से प्यार करता है। congress की बैनर्स की चिन्ह क्या है? हमारे देश का तिरंगा है, नीचे गिरता है, आदमी को पैरों से लगता है, नाला में जाता है,
कहीं ना कहीं आपकी आत्मा
अलग से आता है। तो हमारे वो congress सबसे बड़ी गलती करती है कि वो बैनर पे देश का बंदा क्यों लगाई है।
क्या नाम है आपका?
सबसे बड़ी गलती यही है।
क्या लगा है आज के रोड शो को देखकर, कितनी नजदीक से मोदी जी के दर्शन हुए?
रोड देख बहुत पास मेरा दर्शन हुआ पहली बार उनसे, और ये रोड शो देख के हमको लगता है कि वो बहुमत जीतेंगे।
कैसा फील कर रहे हो?
बढ़िया फील कर रहे हैं।
गर्मी तो बहुत है
जी, गर्मी तो बहुत है, तभी गर्मी की परवाह की अपने
कुछ पाने के लिए कुछ मैनेज करना पड़ता है, खोना नहीं पड़ता है, लेकिन मैनेज जरूर करना पड़ता है।
क्या नाम है आपका?
राकेश कुमार चौबे।
कितना पसीना आ रहा है?
पसीना आने दीजिए, मोदी जी ने हमारे लिए 24 घंटा पसीना आया, हम एक दिन महीना नहीं पा सकते, मोदी जी ही जीत गए।
क्या नाम है आपका?
अजय कुमार सिंह।
कैसा लगा आपको आज का रोड शो?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
क्या साबित करता है इंडिया को, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
इंडिया को ये मैसेज देना चाह रहा है जनता की केवल एकमात्र मोदी हैं जो इस देश की सेवा कर सकते हैं।
और कोई नहीं।
भैया एक
आज जो रोड शो हुआ है, गर्मी बहुत है, लोग डटे रहे, 4-4 घंटे इंतजार करना पड़ा, क्या
ईंट का जवाब पत्थर से देने वाला व्यक्ति एक यही है।
यहाँ
लगा उनको कि किस लिए रुके?
की जनता मोदी के प्रति समर्पित है, उनके लिए कितनों समय देना पड़े जनता भागेगी नहीं।
जनता भागने वाली नहीं है।
नहीं नहीं नहीं,
priynaka Gandhi आई थी, आ रही थी बनारस के लिए, लौट के चली गई।
कोई भी आए भाग जाए।
क्या कहेंगे?
मोदी के अलावा कुछ नहीं, मोदी के अलावा कुछ नहीं।
क्या नाम है आपका?
अजय कुमार सिंह।
तो आपके ऊपर पसीना पसीना हो रहा है, कैसा मजा आ रहा है?
मजा ये आ रहा है कि मोदी जी इतने पके पकाए, इतने एक्सपर्ट और इतने कर्मठ प्रधानमंत्री हैं कि आज जो ये काम कर दिए, एक मिनट भैया, आज जो इन्होंने ये काम किया, ये जो रोड शो किया, तो मेरा ओपिनियन ये है कि 5 जिला पूरब, 5 जिला पश्चिम, 5 जिला उत्तर, 5 जिला दक्षिण, इतने को तो मोदी जी ले लिए अपने अंडर।
ले लिए।
मोदी मोदी हर हर महादेव।
एक बात बताइए, कुछ लोग हैं आरोप लगा रहे हैं, अखिलेश जी कह रहे हैं कि ईवीएम में घोटाला चल रहा है कुछ।
हाँ हाँ हाँ, तो भैया अगर ये लोग ये कह रहे हैं कि ईवीएम में घोटाला है, तो आज एक मिनट
अखिलेश जी तो ये भी
सुनो
एक
कहे थे कि
सुनो पहले बात,
मिनट एक मिनट, अगर ये कह रहे हैं कि ईवीएम में घोटाला है, तो आज आके जनता को देख के बता दे कि जनता में भी घोटाला है। अगर जनता में घोटाला है, अगर उनके समझ में आ रहा है कि ईवीएम में घोटाला है, तो ये भीड़ देख के बताएं कि क्या जनता भी घोटाला है।
आज की जनता कैसे किन मुद्दों पर वोट करेगी अब?
अरे कोई मुद्दा नहीं, मुद्दा ये नहीं, सबसे बड़ी चीज की राष्ट्रवाद तो सारे लोग कह रहे हैं।
अखिलेश यादव की बात करेंगे
जब सारे लोग राष्ट्रवाद कह रहे हैं तो हम क्यों नहीं राष्ट्रवाद कहेंगे। लेकिन जितने चुनाव अब तक हुए, 3 चरणों में चुनाव हो गया, 3 चरणों में हो गया।
बिल्कुल
आज जो मोदी जी ने काम किया है, आज जो मोदी जी ने रोड शो किया है, मैं बता रहा हूं कि 5 जिला पूरा बनारस से 5 जिला बिहार तक अब लेके चले जाइए, 5 जिला पूरा, 5 जिला पश्चिम, 5 जिला उत्तर, 5 जिला दक्षिण, सेंटर नहीं बना दिया।
बनारस सेंटर बना दिया आपने।
सुनामी, जैसे एक बार सुनामी आया था, उसी तरह से अब यहाँ जो Kashi है, Kashi है, Kashi की जनता या Kashi में जो हर हर महादेव हैं, भोलेनाथ हैं, उन्होंने ये काम करवा दिया कि आज ऐसा ये मैसेज जाएगा कि डेली का डेली 1000, 2000, 10,000, 20,000, 50,000 डेली वोट अब मोदी का बढ़ता जाएगा।
मोदी के रोड शो पर इंडिया नहीं बाहर के लोगों की भी नजरें रहती हैं, तो कैसा लगा होगा आज उनको?
अरे तो मोदी जी तो विश्व में स्थान हो रहा है।
शांति पुरस्कार मिला है।
अभी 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 श्रीलंका में 8-9 तो सीरियल ब्लास्ट हुआ। आप लोग तो चैनल वाले हैं, जानते होंगे, लेकिन आपने देखा होगा कि मोदी जी ने यही बोला कि अब मोदी जी का ख्याल करिए और ध्यान करिए। उन्होंने कहा कि मेरा सटा हुआ भाई, सटा हुआ देश जब सुरक्षित रहेगा तो ही हम सुरक्षित रहेंगे।
पाकिस्तान भी तो है सटा हुआ।
तो पाकिस्तान का नीति गलत है, जिसकी नीति गलत हो उसके साथ वैसा उसका तो इलाज करना होगा। जिसकी नीति गलत है, पाकिस्तान की नीति गलत है, वो आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा है, लेकिन हम तो आतंकवाद को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं।
इमरान खान तो कह रहे हैं कि मोदी जी को बनाओ दोबारा से।
नहीं नहीं, वो तो उनकी पॉलिसी है।
क्या पॉलिसी है वो, वही तो हम जानना चाहते हैं।
वो चाह रहे हैं कि जब हम बोलेंगे तो इनका वोट कटेगा, इनको वोट नहीं मिलेगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। भारत की जनता, हमारे हिंदू भाई हो, मुस्लिम भाई हो, सारे जो जितने हमारे प्राणी, मतलब आपको ये कह दें कि गाय भैंस भी सब भारत के वफादार हैं, इसलिए मोदी को ही वोट देना है, दूसरा कोई विकल्प ही नहीं है।
कोई दूसरा विकल्प नहीं है।
नहीं नहीं, कोई नहीं है, बस क्योंकि मोदी जी ने इतना काम किया है।
क्यों लग रहा है ऐसा कोई विकल्प नहीं है?
नहीं भैया, congress प्रधानमंत्री कौन बनेगा? या तो congress के पप्पू बने या फिर हमारे मोदी जी बने। बाकी मायावती जी, अखिलेश जी, ममता दीदी, ये लोग बताइए, 2, 4 सीट, 5 सीट, 1 सीट लेके कोई प्रधानमंत्री बन सकता है? अच्छा, दूसरी चीज कि सबसे बड़ी चीज कि मोदी जी के अंदर जो आत्मविश्वास है वो 56 इंच का सीना दिखाता है, बाकी किसी के अंदर
किसी के अंदर नहीं है, किसी के अंदर नहीं है,
किसी के अंदर
नहीं है।
क्या नाम है दोस्त?
अनीश सोनकर।
चश्मा लगाया हुआ है क्या लग रहा है आपकी बार रोड शो को देख करके क्या मैसेज दे दिया गया है जनता
जी जरूर। बार? मैं तो अगले बार की भी दावा करता हूं कि अगले बार भी मोदी जी आएंगे, क्योंकि राष्ट्र के लिए वो बहुत कुछ कर रहे हैं। सबसे बड़ा हमारा देश है, हमारा देश मजबूत होगा तभी हम लोग मजबूत होंगे।
विकास,
देश मजबूत होगा तभी हम
देश मजबूत होगा तभी हम मजबूत होंगे। जब तक घर का नींव मजबूत नहीं होता है तब तक घर मजबूत नहीं होता है।
आज बनारस की जनता क्या जवाब दे रही है?
आज बनारस की जनता दिखा दे रही है, जवाब नहीं दे, दिखा रही है कि हम किसके साथ खड़े हैं।
किसके साथ खड़े हैं?
हम मोदी जी।
क्या नाम है दोस्त?
बिट्टू मिस्त्री।
तो कैसा लगा आज का रोड शो, क्या मैसेज दिया गया है?
बहुत आनंद आया सर।
आनंद आया। गर्मी भी बहुत है, उसमें भी बहुत आनंद आया।
गर्मी में भी मजा आ गया।
मोदी जी को कितने करीब से आपने देखा?
हम तो बहुत दूर से देखे हैं सर।
बहुत दूर से देखे हैं, नंबर नहीं पड़ा आगे।
<laughs> नहीं सर, उतना भीड़ जनता थी कैसे, उनके बहुत दर्शक हैं।
अभिषेक शुक्ला।
कहाँ से दर्शन किए आपने मोदी जी के?
बहुत नज़दीक से।
2014 में मैंने राजा तालाब में भी दर्शन किया था उनका।
कैसा फील किया आपने?
बहुत ही अच्छा हमको लग रहा है कि अब दोबारा बन जाएंगे ये।
दोबारा बन जाएंगे, इतना सोचना पड़ रहा है?
नहीं, सोचना नहीं पड़ रहा है। हम ये सोच रहे हैं जो हमारे विरोधी हैं, विपक्षी टीम, वो 2024 की तैयारी करें, अब ये छोड़ दें।
अच्छा, ये छोड़ दें 24 की,
अब 24 की तैयारी करें वो। और मैं प्रतापगढ़ का रहने वाला हूँ और उसके बगल जस्ट बगल अमेठी है आपकी लोकसभा सीट, वहाँ से Rahul Gandhi हार रहे हैं।
हार रहे हैं, इसीलिए वायनाड चले गए, इसीलिए केरल भाग गए।
भाग गए, चाहे वो भाग ही जाते तभी अच्छा रहता उनको। वहाँ से उन्होंने नामांकन किया है, लेकिन वहाँ से वो हार जाएंगे 100% हार रहे हैं 100%।
हार रहे हैं, क्या नाम है अंकल?
साधु शरण।
साधु शरण। तो साधु शरण जी, एक बात बताइए, आज एक साधु रोड शो करके गया है, कैसा लग रहा है?
हाँ, बहुत अच्छा। उन्होंने जो कहा सबका साथ सबका विकास, वो करके दिखाए। और इस समय उनके जगह में कोई विकल्प ही नहीं है।
कोई विकल्प नहीं है,
कोई विकल्प नहीं है। राहुल वगैरह जो है, इन लोगों को कोई ज्ञान ही जानकारी नहीं है, क्या बोलते हैं यही पता नहीं है। और मोदी जी का जो त्याग है, तपस्या है, वह पूरे विश्व में भारत जो है, जो पहले विश्वगुरु था, वह आज भी अब कायम हो जाएगा, ऐसा हमारा विश्वास है।
आपका विश्वास है विश्वास किस पर है?
जी। मोदी जी पर है। उनका जो त्याग है, वो अपने लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, परिवार के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, देश के लिए सब कुछ वो समर्पित कर दिए हैं। तो इस उनके जगह पर अभी कोई विकल्प नहीं है। इसलिए सब लोग भाजपा हटाओ नहीं कह के मोदी हटाओ कहता है। क्यों? मोदी व्यक्ति को हटाने का क्या मतलब है? इसका मतलब वह सर्वशक्तिमान है इस समय।
एक आदमी सर्वशक्तिमान है।
हाँ।
तो एक बात बताइए, अखिलेश यादव कहते हैं ईवीएम में कुछ घोटाला चल रहा है।
अखिलेश यादव, ये लोग परिवार के लिए सब कर आपस में ही संघर्ष कर रहे हैं। शिवपाल जी अलग, और भी उनके जो परिवार के लोग हैं उनको खड़ा करना, पत्नी को खड़ा करना। मोदी जी किसको खड़ा कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं?